गुड मॉर्निंग बच्चों, आप सब कैसे हो? ठीक हो? अभी आप क्लास वन में आ गए हो तो welcome to class one. Class one में आपका स्वागत है। और मेरा नाम सुनीता है, मैं आपको हिंदी पढ़ाऊंगी। बच्चों, इंग्लिश में जैसे ए बी सी डी है, हिंदी में ऐसे वर्णमाला अल्फ़ाबेट है ना, हिंदी का अल्फ़ाबेट्स वर्णमाला, ठीक है। तो हिंदी में दो तरह का वर्ण होते हैं। हिंदी में दो तरह का वर्ण होते हैं और वो क्या है? वो है स्वर वर्ण, व्यंजन वर्ण। स्वर, व्यंजन। तो आज हम स्वर वर्णों के बारे में पढ़ेंगे। तो स्वर क्या होता है बच्चों? हिंदी में जो वर्ण को हम मुंह खोलकर बिना किसी रुकावट के बोलते हैं उससे स्वर कहते हैं। जैसे ये सब है स्वर, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह, ये सब है स्वर। तो आज हम कुछ अक्षरों के बारे में पढ़ेंगे और उनसे रिलेटेड कुछ शब्दों को भी हम लोग पढ़ेंगे और सीखेंगे। ठीक है बच्चों, ये पहला अक्षर क्या है? पहला स्वर अ। कैसे बोलेंगे? अ। मेरे साथ बोलिए, अ। अ से अनार। क्या है? अ से अनार। अनार क्या है बच्चों? पोमोग्रेनेट। हर शब्द का इंग्लिश मीनिंग भी हम लोग पढ़ेंगे। अ से अनार। अनार मीन्स पोमोग्रेनेट।
ओके, पोमोग्रेनेट कौन सी कलर का होता है बच्चों? इसका कलर क्या है? लाल। इसका कलर क्या है? लाल। लाल मीन्स रेड कलर। लाल मीन्स रेड। ओके, अ से अनार। अनार रेड कलर। आप सबको अच्छा लगता है पोमोग्रेनेट अनार? ओके, बहुत हेल्दी है, तो आप ज़रूर पोमोग्रेनेट खाइएगा, ये बहुत हेल्दी हेल्दी है। नेक्स्ट हम देखेंगे अ से अमरूद। अ से अमरूद। अ से अमरूद। अमरूद क्या है बच्चों? अमरूद है गुआवा। अच्छा, ये कौन सी कौन सा कलर है इसका? Green colour. ओके, ग्रीन को हिंदी में क्या बोलते हैं? हरा। क्या बोलते हैं? हरा। अ से अमरूद। अमरूद हरा रंग का होता है। अ से अमरूद। अब ये क्या है? अ से अचकन। अ से अचकन। अचकन क्या है बच्चों? लॉन्ग कोट। अचकन क्या है? लॉन्ग कोट। तो अ से अचकन। अभी मेरे साथ आप बोलिए, अ से अनार। अ से अनार। अ से अमरूद। अ से अमरूद। अ से अचकन। अ से अचकन। ओके बच्चों, अभी हम लिखना सीखेंगे। और कैसे लिखेंगे हम?
ध्यान से देखिए, इंग्लिश में जैसे थ्री होता है ना, ऐसे लिख लेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक स्लीपिंग लाइन और स्टैंडिंग लाइन हो गया अ। हाँ, ये है अ। आप मेरे साथ हवा में लिखिए, मैं जैसे लिख रही हूँ आप भी अपने उंगली ऐसे करके हवा में लिखिए, ठीक है। ये है अ। तो आपको अभी आ गया कैसे लिखते हैं अ, और आप इसको याद कीजिएगा। अ से अनार, अ से अमरूद, अ से अचकन। अब ये क्या है बच्चों? ये है आ। क्या है ये? आ। बोलिए मेरे साथ, आ। आ से आम। आ से आम। आम क्या है बच्चों? मैंगो। आम क्या है? मैंगो। और अब मैंगो कौन सा रंग का है ये? पीला। कौन सा रंग का? पीला। पीला मीन्स येलो। सो आ से आम, आ से आम। अभी ये क्या है? आ से आलू। आ से आलू। आ से आलू। आलू क्या है बच्चों? पोटैटो। मम्मी सब्जी बनाती है, आलू की सब्जी। आ से आलू। आलू मीन्स पोटैटो। अब ये क्या है? आ से आग। आ से आग। आग क्या है? फायर। आ से आग। आ से आग।
चलिए मेरे साथ बोलिए। आ से आम, आ से आम, आ से आलू, आ से आलू, आ से आग, आ से आग। तो अब हम देखेंगे आ कैसे लिखना है। तो हम सीखेंगे कैसे लिखते हैं आ। ऐसे इंग्लिश में जैसे थ्री लिखते हैं, आप ऐसे लिख दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आएगा स्लीपिंग लाइन, फिर स्टैंडिंग लाइन। ये हो गया अ। अभी आ लिखेंगे तो यहाँ पे और एक स्टैंडिंग लाइन, ठीक है बच्चों। फिर यहाँ डालेंगे स्लीपिंग लाइन। हो गया आ। क्या हो गया ये? आ। अभी यहाँ पे लिखेंगे और एक बार। आप लिख रहे हो मेरे साथ हवा में, मैंने बोला था। ये है आ। आ से आम, आ से आलू, आ से आग। अच्छे से याद कीजिएगा। अब हम देखेंगे उसके बाद क्या आता है। ये क्या है? ई। ये है छोटी ई। क्या है ये? छोटी ई। तो ई से इमली। ई से क्या है? इमली। ई से क्या है बच्चों? इमली। अब ये क्या है? हाँ, इमली का मीनिंग क्या है? टैमरन। अभी ये क्या है? इमारत। ई से इमारत। ई से इमारत। इमारत क्या है? बिल्डिंग। हम सब बिल्डिंग में रहते हैं, इमारत में रहते हैं हम। हाँ, तो ई से इमारत, ई से इमारत।
अब ये क्या है? ई से इमरती। ई से इमरती। क्या है ये? ई से इमरती। बच्चों, इमरती क्या है? एक स्वीट है। आपको स्वीट अच्छा लगता है? ये इमरती एक स्वीट है, एक मिठाई। तो अब हमने सीखा ई। चलिए आप मेरे साथ रिपीट कीजिए। ई से इमली, ई से इमली, ई से इमारत, ई से इमारत, ई से इमरती, ई से इमरती। तो हमने सीखा ई। अब नेक्स्ट क्या है? ये है ई। कौन सा अक्षर है ये? ई। बड़ी ई। ई से ईख। ई से ईख। ईख क्या है? शुगर कैन। ई से ईख। अब ये क्या है? ई से ईद। ई से ईद। ईद क्या है? आ, एक मुस्लिम फेस्टिवल है ईद। ओके। ई से ईद। ई से ईद। अब ये क्या है? ई से ईंट। ई से ईंट। ईंट क्या है? ब्रिक। सो ईंट से इमारतें बनती है, बिल्डिंग्स बनती है ईंट से। ई, ई से ईंट। तो अब हम देखेंगे कैसे लिखेंगे ई।
ऐसे ये हो गया ई, ये हो गया छोटी ई, अब ये हो गया बड़ी ई। ठीक है, हम छोटी ई कैसे लिखेंगे? ऐसे लिखते हैं ना, छोटी ई, छोटी ई, ये हो गया छोटी ई। और एक बार लिखें, ये हो गया छोटी ई। तो फिर अब बड़ी ई कैसे लिखेंगे? ऐसे छोटी ई लिखेंगे, उसके बाद ये वाला, ये है बड़ी ई, छोटी ई लिखेंगे, उसके बाद ये हो गया बड़ी ई। तो आज हम आपने क्या सीखा? क्या सीखा बच्चों हमने? अ, आ, ई ई। क्या सीखा हमने? अ अ, आ, ई ई। ये चार स्वर वर्णों के बारे में हमने सीखा। तो बच्चों अभी हम देखेंगे सही अक्षर पर गोला लगाओ। सही अक्षर पर गोला लगाओ। तो पहला वाला आपके लिए किया गया है। ये क्या है? अनार। अ से अनार। तो इसमें कहाँ पे गोला लगाया गया है? अ। अ इसमें गोला लगाया गया है, ठीक है। तो हमको ऐसे ही, हमें ऐसे ही करना है। तो सेकंड वाला क्या है? ईख। ये क्या पिक्चर है बच्चों? ईख। तो हम कहाँ गोला लगाएंगे? ई। ई से ईख। कहाँ गोला लगाएंगे? ई। अब ये क्या है? इमली। ये क्या है? इमली। छोटी ई, ई से इमली, आपको याद है? तो यहाँ पे गोला लगाएंगे छोटी ई।
अब ये क्या है? आम। तो हम गोला लगाएँगे आ, ये है आ। आ से आम। आ से आम। बच्चों, अभी हम मैच करेंगे। आ, मैं यहाँ पे लिखती हूँ, ये क्या है? अ, ठीक है? ये है आ, ये है ई, और ये क्या है? ई। तो इधर भी मैं लिख लेती हूँ, उसके बाद हम मैच करेंगे। क्या है ये? आ, ई, ई, अ। अभी मैच करें। अ, अ कहाँ है? ढूंढिए, यहाँ पे है अ। अब ये क्या है? आ। आ कहाँ है? ढूंढ के मैच कीजिए। ये है आ। अब ये क्या है? ई, छोटी ई। तो राइट साइड कहाँ है छोटी ई? मैच कीजिए। हाँ, ये मिल गया छोटी ई। अब ई, बड़ी ई, ये है बड़ी ई। हो गया मैच। ठीक है बच्चों, तो आज हमने क्या क्या सीखा? आज हमने सीखा अ, आ, ई, ई, ये चार अक्षरों को हमने सीखा। तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा और आपको जो worksheet दिया जाएगा वो worksheet आप अच्छे से लिखिएगा। लिख के जब आप स्कूल आते हैं तब सबमिट कीजिएगा, ठीक है? धन्यवाद बच्चों, फिर से हम कुछ और स्वर वर्णों के बारे में पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास। धन्यवाद।